नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं Karnal से, जहां पर आपको बता दें कि अब आपके बच्चों को एमबीबीएस करने के लिए किसी बड़े प्राइवेट कॉलेज को बहुत मोटी फीस देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब डॉक्टर बनने के लिए भारत जैसे देश में बहुत मोटी फीस खर्च करनी पड़ती है और अमूमन जो माँ बाप हैं वो इतनी फीस दे नहीं पाते। अमूमन जो माँ बाप हैं वो अपने बच्चों को डॉक्टर नहीं बनवा पाते। लेकिन आज हम आपको दिखा रहे हैं कि कैसे आप एमबीबीएस करने के लिए अपने बच्चों को इजिप्ट भेज सकते हैं। इजिप्ट जिस कंट्री के अंदर बहुत डिसिप्लिन है, इजिप्ट एक ऐसी कंट्री जहां की जो मेडिकल सर्विसेज हैं वो विदेशों में किस तरह से विख्यात है, लोग दूर दूर से वहां पर इलाज करवाने के लिए आते हैं। लेकिन आपके बच्चों को आखिर क्यों इजिप्ट में एमबीबीएस करने के लिए यानी कि डॉक्टर बनने के लिए जाना पड़े? क्या हर कोई बच्चा इजिप्ट जा सकता है? क्या कुछ इसकी फॉर्मेलिटीज़ हैं? कौन कौन बच्चे हैं जो डॉक्टर बन सकते हैं? ये सब जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ डायरेक्टर हैं उड़ान एमबीबीएस के, उनसे बात करेंगे कि क्या वो इसके बारे में बताते हैं, जो कि चीका से खास तौर पर हमारे ऑफिस में आए हैं। सर, सबसे पहले स्वागत है आपका Karnal में। जानना चाहेंगे सर कि डॉक्टर बनने के लिए जो बच्चे हैं उनको करोड़ों रुपया खर्च करना पड़ता है, ये सब जानते हैं, कोई छुपी हुई बात नहीं है, चाहे कोई कितना भी छुपाए, सच यही है। लेकिन इजिप्ट की जैसे आप बात करें, और भी बहुत सारे देश हैं जो एमबीबीएस करवाते हैं, तो इजिप्ट ही क्यों? आप कैसे वहाँ पर एडमिशन करवाते हैं? कौन वो बच्चे हैं जो एडमिशन ले सकते हैं? और जाहिर तौर पर जो कॉलेजेस हैं, लोग चाहते होंगे कि प्राइवेट ना हो सरकारी हो, क्या फ़र्क रहता है?
फ़र्क ये है कि इजिप्ट जो है एक बहुत बढ़िया कंट्री है और वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है बहुत बढ़िया है, इंडिया जैसा है। जो वहाँ का फ़ीस स्ट्रक्चर है, लो फीस स्ट्रक्चर है। और इसके अलावा जो वहाँ पे इंडियन फूड भी मिलता है, इंडियन ग्रोसरी मिलती है, खाने पीने में कोई दिक्कत नहीं रहती किसी तरह की। और जो वहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ हैं वो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं, चार यूनिवर्सिटी हैं गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़। ऐन शाम्स यूनिवर्सिटी है, कायरो यूनिवर्सिटी है, इसके अलावा मंसूरा यूनिवर्सिटी है, अलेक्जेंड्रिया यूनिवर्सिटी है, तो सभी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं।
सभी गवर्नमेंट है ये जी।
और फीस स्ट्रक्चर बहुत लो है। जैसे इंडिया में तो यदि एमबीबीएस करनी हो तो ये लगा लीजिए कि साठ लाख से लेकर डेढ़ करोड़ का बजट चाहिए प्राइवेट कॉलेज में डॉक्टर बनने के लिए प्राइवेट कॉलेजेस में।
डॉक्टर बनने के लिए। जी जी।
और वहाँ पे जो ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे फ़ीस कुछ भी नहीं है, मात्र साढ़े इकतीस हज़ार यूएसडी डॉलर में भी।
सिर्फ इतनी फीस में एडमिशन हो जाता है।
हाँ जी, ये नहीं नहीं नहीं, ये पाँच साल की फ़ीस है, इसको हम दस इंस्टॉलमेंट्स में दे सकते हैं।
तो ये इकट्ठी देनी पड़ती है सर? दस इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं।
जी, जैसे
तो दस इंस्टॉलमेंट में जो फीस है वो दी जा सकती है, इकट्ठी फीस आपको नहीं देनी पड़ती। और सबसे अच्छी बात यह है, मैं आपको बता दूं कि इजिप्ट की जो मेडिकल सर्विसेज है, यानी कि मिस्र की जो मेडिकल सर्विसेज है, वो वर्ल्ड वाइड बहुत ज़्यादा फेमस है। सर, बात अगर करें कि जो बच्चे के प्रैक्टिकल्स होते हैं, थ्योरिकल होते हैं, जब बच्चा वहाँ पढ़ने के लिए जाता है, बहुत सारी दिक्कतें उसको आती होंगी वहाँ पर, और इंडिया में और इजिप्ट में करने में क्या क्या फ़र्क है, क्या क्या चीज़ें डिफरेंट वहाँ पर मिलती हैं, क्योंकि जाहिर तौर पर विदेश है, वहाँ की स्टडी अच्छी होगी।
जैसे बच्चे अब्रॉड में जाते हैं वहाँ पे प्रैक्टिकल जो है डेड बॉडीज़ पे नहीं करवाते, डमीज़ पे करवाते हैं। इजिप्ट के अंदर जो है डेड बॉडीज़ पे प्रैक्टिकल्स करवाए जाते हैं। बच्चा खुद करेगा, खुद सीखेगा तो एक अच्छा सफल डॉक्टर बनेगा। इसके अलावा जो यूनिवर्सिटीज़ हैं इनके खुद के अपने हॉस्पिटल्स हैं और मैं भी जो मैं प्रॉपर बात कर रहा हूँ ऐन शाम यूनिवर्सिटी की, यहाँ पे लगभग लगभग दस हज़ार पेशेंट्स की ओपीडी है डेली की, यानी कि ये कह सकते हैं जो अपना इंडिया का एम्स है इसके बराबर की ओपीडी है।
डेली की। जी। जी।
और जो हॉस्पिटल है उनका प्रॉपर खुद का अपना हॉस्पिटल है और मे भी लगभग लगभग साढ़े पाँच हज़ार बेडेड हॉस्पिटल है।
जी।
और वहाँ पे पेशेंट्स, नंबर ऑफ पेशेंट जो इंडिया जैसी एटमॉस्फेयर है, इंडिया जैसी बीमारी है, बच्चा अच्छा सीखेगा, अच्छा पढ़ेगा, एक सफल डॉक्टर बनेगा।
जी।
और इसके अलावा यदि हम देखें तो वहाँ पे जो है बच्चे पाँच साल की टोटल एमबीबीएस की स्टडी है, एक साल की इंटर्नशिप है।
जी। जी।
और जो बच्चे एयरपोर्ट है वो बिल्कुल यूनिवर्सिटीज़ के बिल्कुल पास है, नियर बाय मे बी टेन किलोमीटर दूर है यूनिवर्सिटी से, कोई ज़्यादा दूरी उनको इजिप्ट में।
इजिप्ट में। तो ये सबसे बड़ी बात है। इसमें अच्छी चीज़ ये है कि जो लड़कियां हैं, लड़कियों के लिए जो मिस्र है, जो इजिप्ट है, काफ़ी ज़्यादा सिक्योर बताया जाता है। लेकिन अब सवाल आता है इंडिया का। सर, इंडिया के अंदर एमसीआई है, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया, बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, बहुत सारे जो कॉलेजेस हैं जिसको एमसीआई अप्रूव्ड नहीं करता। तो लोगों का सवाल होगा कि अगर उनका बच्चा पढ़ने के लिए जाता है तो क्या एमसीआई उसको अप्रूव्ड करता है?
हाँ जी, जैसे 2018 तक एमसीआई से अप्रूव नहीं था, तो 2019 में हमें जो है अप्रूवल मिली है, एमसीआई ने हमें अप्रूवल दी है। तो उसके बाद जो बच्चा वहाँ से स्टडी करके आएगा तो इंडिया में आकर के वो नेक्स्ट का पेपर देगा और इंडिया में अपनी प्रैक्टिस कर सकता है।
उससे पहले नीट भी ज़रूरी है उसके लिए।
हाँ, नीट जो बच्चे यहाँ से जाते हैं, मे बी पहले 10+2 करेंगे, 10+2 में 75% मार्क्स वो लेके आएँ और उसके बाद नीट क्वालिफाई करें और वो इजिप्ट में जा कर के एमबीबीएस कर सकते हैं।
सर, आपके पीछे बहुत सुंदर ये तस्वीर जो दिखाई दे रही है, ये किस जगह की तस्वीर है? अ, क्या ये कोई कॉलेज है, कोई यूनिवर्सिटी है जहां पर बच्चे पढ़ते हैं? किस जगह की तस्वीर है ये?
ये ऐन शाम यूनिवर्सिटी की तस्वीर है जी।
जी, तो आप ये देख सकते हैं कि जो आपका बच्चा है वो ऐसी जो यूनिवर्सिटी है, खूबसूरत जो यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर पढ़ने के लिए जा सकता है, एक अच्छा सफल डॉक्टर बन सकता है। और सबसे अच्छी और बड़ी बात यह है कि अगर आपका बच्चा सफलतापूर्वक पूरी सक्सेस के साथ इजिप्ट से डॉक्टरेट कर कर आता है, एमबीबीएस कर कर आता है, तो उसके लिए विदेशों में भी जो संभावनाएं हैं वो खुल जाती हैं। उसके लिए जो बच्चा है वो कनाडा जैसी जगह पर, ऑस्ट्रेलिया जैसी जगह पर जहाँ पर डॉक्टरों की बहुत ज़्यादा डिमांड है, वहाँ पर जाकर भी जो बच्चे हैं वो अपनी जो सेवाएं हैं वो दे सकते हैं। इसके अलावा जिन बच्चों ने प्लस टू में पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा मार्क्स लिए हों वही बच्चे एलिजिबल रहते हैं इजिप्ट में पढ़ने के लिए। सर, अक्सर जो बच्चे हैं उनके पेरेंट्स का सपना होता है कि वो अपने बच्चों को डॉक्टर बनाएं, लेकिन करोड़ों रुपए की वो फीस नहीं दे सकते। लेकिन जिस तरह से आपने बताया कि फीस भी बहुत ज़्यादा नहीं है और इकट्ठी फीस नहीं देनी, दस इंस्टॉलमेंट्स में इसकी फ़ीस जानी है। रहने का क्या खर्चा होता है, खाने पीने को क्या कुछ वहाँ पर रहता है? क्योंकि अक्सर लोगों को लगता है यार बाहर जाएगा पता नहीं बच्चा कैसे रहेगा कैसे नहीं रहेगा।
रहने का कोई ज़्यादा खर्चा नहीं है, मे बी बारह से पंद्रह हज़ार रुपये में जो है बच्चे का एक महीने का खर्चा बनता है।
यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहे या फिर बाहर अपार्टमेंट लेकर के रहे वो, तो इससे ज़्यादा खर्चा नहीं पड़ता।
हम्म। जी।
खुद हम माहौल बहुत बढ़िया है जी, लड़कियों के लिए बिल्कुल सेफ है।
माहौल कैसा है वहाँ पे लड़कियों के लिए?
इसके लड़कियों पर बात आई है तो मेरी खुद की बेटी वहाँ पे आज स्टडी कर रही है एमबीबीएस सेकंड ईयर में, और मेरे दोस्त हैं फ्रेंड सर्कल में, हमारी टोटल दस लड़कियाँ गई हुई हैं।
जी।
खुद हम वहाँ छोड़ने गए थे, वहाँ का हमने वातावरण देखा है, बिल्कुल सिक्योर है, हंड्रेड परसेंट सिक्योर है लड़कियाँ वहाँ पे, किसी तरह की कोई टेंशन नहीं है।
जी। जी।
और यदि वर्ल्ड क्यू एस रैंकिंग देखें तो वर्ल्ड क्यू एस रैंकिंग जो है इंडिया के जो हमारा एम्स है उसके बराबर की वर्ल्ड क्यू एस रैंकिंग है इसकी।
ये बड़ी बात है कि जो वर्ल्ड क्यूएस रैंकिंग है ये देख सकते हैं आप 151 है, यानी कि एम्स के एम्स के बराबर की जो रैंकिंग है वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा एन शेमस यूनिवर्सिटी जो इजिप्ट की है उसकी जो वर्ल्ड रैंकिंग है वो 301 है। मेरी आप सभी लोगों से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। बहुत सारे जो बच्चे हैं वो शायद इस वजह से उनके सपने टूट जाते हैं क्योंकि उनके माँ बाप के पास करोड़ों रुपया नहीं होता कि वो अपने बच्चों की फ़ी दे सकें। बहुत सारे माँ बाप को मैं जानता हूँ, देखता हूँ, जिन्होंने अपनी जीवन भर की पूंजी, चाहे उनका पीएफ हो, घर हो, प्लॉट हो, वो बेचकर अपने बच्चों को एमबीबीएस करवाते हैं। तो आपको अब इतनी फ़ीस के लिए यानी कि घर बेचने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ साढ़े इकतीस हज़ार डॉलर में आपका बच्चा 10 इंस्टॉलमेंट देने के बाद इस यूनिवर्सिटी से डॉक्टर बनकर निकल सकता है। पाँच साल की ये टोटल डिग्री होती है, उसके बाद एक साल की इंटर्नशिप भी है और उसके बाद इंडिया की जो संभावनाएं हैं वो आपके लिए बढ़ जाती है। सर, इंडिया आने के बाद जैसे एमडी होती है, बच्चों को और भी बहुत सारी जो डिग्री हैं, जो कोर्सेज हैं करने पड़ते हैं, उसके लिए क्या संभावनाएं रहती हैं? कहीं कोई दिक्कत एडमिशन में पढ़ने में तो नहीं आती?
नहीं नहीं, एक परसेंट भी दिक्कत नहीं है। बच्चे वहाँ से भी आगे के लिए जो कर सकते हैं, जा सकते हैं। जैसे यू असेंबली और प्लैब पास कर लेते हैं तो बच्चे जर्मन के अंदर या अमेरिका के अंदर जा सकते हैं, उधर भी मूव कर सकते हैं। इसके अलावा इंडिया में आकर के नेक्स्ट का पेपर देने के बाद, क्वालिफाई होने के बाद यहाँ पे आके एमडी कर सकते हैं।
जॉब भी कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल जॉब कर सकते हैं।
तो सब कुछ बच्चा कर सकता है, यानी ये सवाल है सिर्फ आपकी क्वेरीज को सॉल्व करने का, लेकिन हो सब कुछ सकता है क्योंकि इससे पहले बहुत सारे जो बच्चे हैं वो विदेशों से जो डॉक्टरेट हैं वो कर कर आते हैं, जिसकी कैपेसिटी जैसी होती है, कोई बच्चा यूएस से कर कर आता है, कोई बच्चा यूके से कर कर आता है। लेकिन अब आपको इतना करोड़ों रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आप एमबीबीएस कर सकते हैं इजिप्ट से, जहां पर आपको बता दें कि उड़ान एमबीबीएस की ओर से ये जो एडमिशन्स हैं ये करवाए जाते हैं, जो कि चीका में इनका ऑफिस है, चीका में इनका हेड ऑफिस है। और जैसा सर ने बताया कि इनकी खुद की बेटी भी वहीं पर डॉक्टरेट कर रही है, इनकी खुद की बेटी एमबीबीएस कर रही है। सर, लास्ट में कुछ मैसेज देना चाहेंगे लोगों को, कुछ कहना चाहेंगे? अगर आपसे बातचीत करनी हो तो जो नंबर्स नीचे दिए गए हैं उन पर संपर्क करें।
हाँ जी हाँ बिल्कुल हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा उनका खुद का अपना हॉस्पिटल है वहाँ पे, ये साढ़े पाँच हज़ार बेडेड हॉस्पिटल है सर उनका, और बाकायदा वहाँ पे इलाज बहुत बढ़िया है।
जी। जी।
और हम तो ये कहते हैं कि जो बच्चा नीट क्वालिफाई कर लेता है और माँ बाप का सपना है कि बेटे को डॉक्टर बनाना है, बेटी को डॉक्टर बनाना है, तो हमसे संपर्क कीजिए।
जी।
हम जो है उड़ान एमबीबीएस की तरफ से हैं और आपका जो है इजिप्ट के अंदर एडमिशन करवाएंगे। और।
बच्चे ऐसे होंगे जो प्लस टू पास आउट यानी कि कर कर डॉक्टर बनना चाहेंगे तो उनका सपना कहीं ना कहीं जो अब उड़ान एमबीबीएस है वो पूरा करने जा रहा है। और जो आज उड़ान एमबीबीएस की जो टीम है वो Karnal आई हुई थी, हमारे ऑफिस आई हुई, जब उनसे बातचीत लग, की तो लगा कि कुछ अच्छा कर रहे हैं, कुछ अच्छा बता रहे हैं। तो अगर आपको भी लगता है कि आपका बच्चा डॉक्टरेट करना चाहता है तो आप उड़ान एमबीबीएस के नीचे दिए गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। अपनी पूरी क्वायरी कीजिए, जो भी सवाल है आप हर सवाल का जवाब ले सकते हैं, कंपनी के ऑफिस पे जा सकते हैं और जिस यूनिवर्सिटी के बारे में आपको बताया जा रहा है उन यूनिवर्सिटीज़ की भी जो गूगल है वहाँ पर सर्च कर सकते हैं कि क्या कुछ आपको जानकारी दी गई है, जिसके बाद आपका फैसला और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। मेरी आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखने वाले इस वीडियो को साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं Aakarshan Uppal Karnal से, आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।